हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे चैनल नाजे किच्छन तड़का में तो आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही इजी सी रेशिप पी चट पटा सा लोकी का भरता आपने बहुत बार खाया होगा और वह आपको अच्छा भी लगता है तो एक बार आप मेरी तरीके से लोकी का भरता भी बना के देखें मुझे उमीद है यह आपको जरूर पसंद आएगा इसका टेस्ट भी बहुत है और इसा आप चावल के सा खाएं यह बहुत अच्छा लगता है तो एक वार आप में रेसिपी जरूर ट्राइब करें और आपको रेसिपी अच्छी लगए तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएं तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैं आपको दिखा तो लोकी कभरता बनाने के लिए यह मैंने एक ल लिए हैं अब इनमें सारे वेजिटेवल को दो के काट लूँगी तो मैं आपको काट के दिखाते हो तो लोकी को मैंने छोटे पीसिज में काट लिया है आप चाहें तो इसको गोल-गोल काट सकते हैं जैसे हम आलो की कतली काटते हैं वैसे और यह मैंने प्याज, हरेमेज, एन सब को चोटा-चोटा काट लिया है अब हम इसको बनाना इस्टार्ट करते हिए इवने एक चमसर सयों का तेल डाला है अगर आप रिफाइन में बनाना चाहते हैं तो अप बना लें तो वैल मैंने अच्छी से गरम कर लिया है अब हम इसमें जीरह डालेंगे सीरह हमारा तो इसके ओपर से हम प्याज गाटेंगे प्याज को दो मिनिट चला चला के भूनेंगे तो प्याज हल्का सा ब्राउन हो गया है यह देखिए आप अब हम इसके ओपर से हरी मिर्च डालेंगे चला दें इसे दो मिनिट तलक इसको भी हम भूनेंगे हरी मिर्च दो मिनिट बूनने के बाद इसको पर से टमाटा रेड कर दें और इसको हम चला देंगे टमाटर के ओपर से मैं थोड़ा सारा अद्रक लसन का पेश्ट एड़ कर रही हूं यह बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप डालना शाहते हैं तो डालें नहीं तो कोई बात नहीं स्कीप कर दें बगेर इसके भी हमारी सबजी अच्छी बनती है अब इसमें आप बस थोड़ा सारा पानी डालें और पानी डालके और इस मसाले को ढखके दो से तीन मिन तलत अच्छे से भुनने दें जिसे की अगर लसन जो हमने डाला है उसका कच्छा पन चला जाएगा और मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएंगे दो तीन मिनट मैंने इसको ढखके रखा था या देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है अब इसमें हम अपनी लोकी डालेंगे इसमें मैंने लोकी एड कर दिये लोकी या घिया आप जो भी बोलते हैं और यह आदा चम्मच में इसमें नमक डाल रही हूं नमक आप में नमक पास्की कर दे कर, मधे य। यह मैं अगर यह आपके पास है अवेलेवल है तो आप डाले और उर नहीं है तो आप इसकीप करदें आप इसमें थोड़ी सारी धनिया पत्ती डाल दें मैं ऊसमें फोड़ी धनिया पत्ती डाल दे 13今 कप बढर अंदे안, जा कर चला दे और चलाके धक्कन इसका हम धक देंगे और इसमें फिर विसल लगाएंगे। कुकर का धकन में विसल लगा दिया है, और आप raw flame भर जए तो आप film को सिलो कर दें, और चाल से पांच विसल लगा लेज तो कुकर में चाल से पांच उट्यां गई है अब हम फुलेम को करेंगे बंद और को कर तंडा होने देंगे फिर हम इसको खोल के देखेंगे देखें मैंने गया जला लिया है अभाम हम इसको फुल फिलेम पे दो मिनट चला चला पे बूहन लेंगे उससे इसका तेल ऊपर अच्छे साज़ाएगा अगर आपको ऐसे ही खाना है तो आप ऐसी रेन दे और अगर मेश करके पसंद दे तो आप इसको साथ बहुत कर तो यह से अच्छे सोसा हो यशे भरता तो ऐसे ही अच्छा लगता है तो देख सकते हैं आप भरता हमारा रेटी हो गया है अब हम इसमें थोड़ी सारी धन्यापत्ट डालेंगे उससे इसका टैस्ट थोड़ा बढब जाता है हमने इसमें थोड़ी कस्तूरी मेथी भी डाली थी थोड़ी धनिय पत्ति अड़ की है अब इसको एक डोंग या प्लेट में सर्व कर लें और थोड़ी धनिय पत्ति आप उपर से डालते हैं तो इसमें मैंने लाल मिर्च बिलकुल नहीं डाली थी यह मैंने हल्दी में ही बनाया है लेकिन अगर आपको लाल मिर्च पसंद है तो तो आप थोड़ी इसमें एड़ कर सकते हैं पैसे मैंने यहरी मिर्च और हल्दी में ही बनाया है तो आपको मेरे एसी भी कैसी लगी है आप मुझे कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कर दें और अभी तरह का आपने मेरे चै